हेलो स्टुडेंट, वेलकम टू दा सेंपल पेपर सेक्शन फॉर मैठ थैक्स एस यू नू दाट, सीबीएचे चेंज़ इट्स एक्जामिनिशन पैटर्न सीशी बेज जो हमारा प्रीवियस एक्जामिनिशन पैटर्न ता उसे ड्रॉप कर दिया गया और अब आपको एनूरल एक्जामिनिशन जो है, कमप्लीट स्लेवर्स के बेज़ पर आपका एक्जाम आएगा पहले ऐसा होता था ना, से 1, से 2 पर बेज़ आपको दो जो है, आपके पार्ट्स कर दिये गए थे slivers के, और दो बार में आप exam देते थे, बढ़ अब ऐसा नहीं होगा, अब आपको 9th और 10th के अंदर complete course जो है, उस पर based आपका exam conduct होगा, अब किस तरह से question paper design होगा, तो mathematics में मैं आपको बता दूँ, कि आपके जो 15 chapters है total, इन 15 chapters से question exam के अंदर ask किये जाएं, आपको जो exam होगा, वो 3 hours का आपको time मिलेगा, और 80 marks का जो है, एक्साम होगा, और total जो है, यहाँ पर 30 questions जो है, ask किये जाएं, सारे question जो है, यहाँ पर compulsory होगे, और complete जो 30 questions को, इनको 4 section में divide किया जाएगा, section A के अंदर 6 questions होगे, और 1 mark of each, एक-एक mark number, section जो B होगा, वहाँ 2 marks के question आपको ask किये जाएंगे, और यहाँ भी 6 questions आपको पूछे जाएंगे, section C, जहाँ 10 questions होगे, 3 marks of each, 3-3 number पे, और जो last section D होगा, वहाँ पर 8 questions आपको पूछे जाएंगे, और यह जो है, 4-4 marks के होगे, यहाँ पर there is no overall choice, कोई भी आपको question paper में choice नहीं दी जाएगी, सारे question आपको यहाँ पे करने, without any choice, and obviously आप calculator का use नहीं कर सकते mathematics paper के अंदर, तो यह जो होती, total हमारा pattern होगा, जो हम final examination देंगे, अब मैं आपको कुछ sample papers जो है, वो salt कराऊंगा, जिससे आपको help मिलेगी अपनी preparation के लिए, now see the sample papers,